Dear student, welcome back in my YouTube channel. और आज फिर से जो englishgrammar का चैप्टर है question tags, उसके डिस्कशन के लिए, अ, मैं उपस्थित हूँ। और जो englishgrammar का जो ये चैप्टर है question tags, इसमें जो पहला वीडियोज बना हुआ है उसमें question tags का डिफिनेशन और उसके सॉर्ट आउट एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। इवन रूल नंबर 1 भी वहाँ पे डिस्क्राइब किया गया और रूल नंबर 1 को वहाँ बताया गया है। फिर, अ, question tags का जो वीडियोज नंबर 2 है, उस वीडियोज नंबर 2 में रूल नंबर 2 और 3 को डिस्क्राइब किया गया है, डिफाइन किया गया है और डिफाइन करने के बाद, डिस्क्राइब करने के बाद उसके एग्जाम्पल सॉर्ट आउट किए गए हैं, कौन से वर्ब के साथ और कौन से पॉजिटिव और कौन से नेगेटिव स्टेटमेंट के साथ, sentence के साथ हम कैसे question tags का यूज करेंगे उसमें बताया गया है। अब बारी आती है, अ, question tags, अ, के ही चैप्टर में, इसके ही रिगार्डिंग हम लोग रूल नंबर 4, 5 और 6 पढ़ेंगे आज, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और question tags chapter के रिगार्डिंग ये लास्ट वीडियो होगा जिसमें रूल नंबर, अ, जो 3 अभी दिया गया 4, 5 एंड 6 इसका डिस्क्राइब करेंगे और इसके एग्जाम्पल बेसिस को समझेंगे कि कैसे किस sentence में, किस स्टेटमेंट में, किस वर्ब के रिगार्डिंग और कैसे हम question tags का अप्लाई करते हैं। तो समय, अ, न लेते हुए हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि रूल नंबर 4 हमारा क्या कह रहा है और रूल नंबर 4 के रिगार्डिंग हम कैसे sentence को बनाएंगे और उसमें किस तरह से question tags का अप्लाई करेंगे। तो रूल नंबर 4 को देखते हैं। If there is no helping verb in the statement, use the appropriate form of do, does, did in the question tags. यानी कि किसी sentence में, किसी स्टेटमेंट में जब हेल्पिंग वर्ब नहीं आए तो हमें पहचानना होगा कि ये जो वर्ब है या वो जो sen-, जो स्टेटमेंट है वो क्या कहता है, वो किस दिशा की तरफ है, वो प्रेजेंट फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, पास्ट फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, व्हाटएवर जो भी हो उसमें देखेंगे। और जैसे हम टेंस के रिगार्डिंग पढ़े हुए हैं कि जैसे प्रेजेंट के रिगार्डिंग में वी वन, वी फाइव और ये सभी यूज होते हैं तातेती क्वेश्चंस में। फिर हमारा we to जब, अ, इस्तेमाल होता है तो इम्फेटिक में भी हम लोग पढ़े हैं कि वहाँ पे डिड का अप्लाई करते हैं। तो कुछ ऐसा ही जब हम लोग sentence बनाएंगे और उसमें वर्ब देखेंगे कि वो वर्ब का लोप है, वर्ब का वो बेयर वर्ब है वह, यानी कि उसमें, अ, आपका हेल्पिंग वर्ब शो नहीं होगा, तो हम कैसे बनाएंगे इसको एग्जाम्पल बेसिस पे हम लोग समझेंगे। अ, मैं इसको एग्जाम्पल बेसिस पे यहाँ देना चाहता हूँ, एग्जाम्पल दूंगा, ये बेहतर समझ में आएगा। जैसे हमें डू का, डज का और डिड का इस्तेमाल करना है, तो अगर कोई क्वेश्चन रहता है I play cricket, ये हमारा एक sentence हो गया, I play cricket, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, ये एक स्टेटमेंट है। और यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब होता है वो गायब है, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब का जो फॉर्म है is are am was were have has, ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा है। यहाँ पे प्ले जो है मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है। तो फिर हमें इसमें do does did का अप्लाई करना है। उसके बाद हमें देखना है कि ये sentence जो है, यानी ये स्टेटमेंट जो है, ये, ये निगेटिव फॉर्म में है कि, अ, असर्टिव में है। अगर निगेटिव नहीं है तो नॉट के साथ ले जाएंगे।
फिर ये सभी चीज़ों को देखना है। तो जैसे I play cricket है, तो I play cricket में जो ये प्ले है ये we one को रिप्रेजेंट करता है, और अगर यहाँ पे एस लगा होता तो हमारा सब्जेक्ट भी कुछ और होता, या तो ही होता या सी होता या इट होता। तो ऐसे जब सब्जेक्ट होते तो उसके साथ वी फाइव यानी एस फॉर्म वाले वर्ब यहाँ यूज होते, तो उसके लिए हम डज लेते। ये एक ट्रिकी भी है, बहुत मेरे ख्याल से बहुत आसान लगता है ये कि जहाँ पे वर्ब में एस नहीं मिले तो वहाँ पे हम उसी वर्ब के साथ जाएंगे जिसमें एस नहीं है, डू के साथ जाएंगे। अगर हमारा वर्ब यहाँ होता और उसमें एस लगा होता फिर हम एस वाले वर्ब को पकड़ लेते हैं, और जो डीड है वो रिप्रेजेंट करता है we to को, पास्ट फॉर्म को। इवन हम लोग पास्ट फॉर्म अभी नहीं पढ़ रहे हैं, प्रेजेंट फॉर्म में ही do does का डिस्कशन हो रहा है, और do does के डिस्कशन में हमारे ये प्ले वर्ब में एस नहीं मिल रहा है, जाहिर सी बात है हम डू को ले लेंगे, और जैसे ही हमारे यहाँ पे डू आएगा तो उस समय देखेंगे कि ये स्टेटमेंट जो है वो निगेटिव में तो नहीं है, अफर्मेटिव में है, ऐसा जो भी जांच करना कर लेंगे। तो इसमें नॉट नहीं लगा है तो यहाँ पे नॉट लगा देंगे, तो ये हो जाएगा डोंट, और आई जो सब्जेक्ट है वो तो बदलेगा नहीं, तो don't I. अब हो गया I play cricket don't I, तो ये हमारा क्वेश्चन टेक्स्ट बन गया। I play cricket, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, और I play cricket don't I, मैं क्रिकेट खेलता हूँ ना, अपने आप में एक क्वेश्चन भी है, इसलिए क्वेश्चन टैग है, और जो जुड़ा है यही तो टैग है। तो फिर हम लोग आते हैं डज के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे she, she laughs forever, ये एक sentence है, वह हमेशा हंसती है। वह हमेशा हंसती है का सेंस ये है कि जैसे हमारा ही सी आया थर्ड पर्सन, तो उसके साथ हमने वी फाइव का यूज किया, वी फाइव में एस लगा होता है, ये पहचान पहले से पता है। तो जब हम डू का यूज कर लिए हैं, we one पा लिए हैं, फिर वी फाइव मिला हमें, डज के साथ चले जाएंगे। अब जैसे ही यहाँ पे डज लगाएंगे तो डज के बाद देखेंगे कि ये जो sentence है निगेटिव फॉर्म में है कि अफर्मेटिव में, ऑलरेडी अफर्मेटिव में है। निगेटिव बनाने के लिए डज के साथ शॉर्ट नॉट का यूज करेंगे, डजेंट हो जाएगा, फिर सी है नो चेंज, सी का सी हो जाएगा, फिर ये डजेंट सी हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क के साथ खत्म होगा, ये हो गया। और इसी के दरमियान जो डिड होता है, डिड के लिए हम यहाँ पे एग्जांपल दे दे रहे हैं, ये बहुत ही इजी होता है। जैसे you eight mango, तुम आम खाए या तुम आम खाए थे। We to जैसे मिला तो जब do does का डिस्कशन खत्म है और हमें ये भी पता है we one जहाँ आता है वहाँ डू ले लेते हैं, वी फाइव आता है जहाँ डज ले लेते हैं, तो बच गया डिड। तो डिड वाले में ये जैसे we to मिलेगा उसके लिए हम डिड शब्द का जो है इस्तेमाल करेंगे। जैसे you eight mango तो यहाँ पे डिड लिख देंगे, और ये भी निगेटिव में नहीं है तो यहाँ पे नॉट लगा देंगे डिडंट, और you no change, you का यू हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, यानी कि ये हो गया you ate mango didn't you. ये you eight mango, तुमने आम खाया और तुमने आम खाया था ना, इस तरह का होगा ये। तो ये, अ, एट भी खत्म, यानी कि do does और डिड का हम लोगों ने रूल फोर को फिनिश किया उसके साथ। अब आता है रूल फाइव। रूल फाइव में है if the subject of the statement is a personal pronoun repeat it after in the verb in the tag. यानी कि जो स्टेटमेंट में <clears throat> personal pronoun, कोई भी स्टेटमेंट हो और उस स्टेटमेंट में जो सब्जेक्ट आया हो वो सब्जेक्ट पर्सनल प्रोनाउन का हिस्सा हो तो वो रिपीट हो जाता है। <clears throat> इसके लिए हम एग्जाम्पल देंगे और एग्जाम्पल में समझेंगे कि क्या हो रहा है। तो फिर एग्जाम्पल बेसिस पे होगा, एक बनाते हैं यहाँ पे, जैसे they are my, they are my friends. तो दे आर माई फ्रेंड्स कहने का मतलब है कि जो दे आया है वो हमारा पर्सनल प्रोनाउन है। तो फिर ये जो पर्सनल प्रोनाउन है दे आर माई फ्रेंड्स, तो ये जो आर आया हुआ है इसको बाहर निकालना है हमें और नॉट लगाना है, निगेटिव नहीं है तो आरंट और दे का दे हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क हो जाएगा। दे आर माई फ्रेंड, वे लोग मेरे दोस्त हैं, और they are my friends aren't they, वे लोग मेरे दोस्त हैं ना, इस तरह का क्वेश्चन टेक्स्ट होगा, ये हो गया। और उसके बाद एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे I shall not, I shall not go to Patna, मैं पटना नहीं जाऊंगा। तो ये जो शैल लगा है तो शैल के लिए शांट का प्रयोग तो होता है, बट शांट का प्रयोग कब होगा? शैल शैल नॉट तब बनेगा जब हमारा स्टेटमेंट में नॉट नहीं होगा। बट जैसे ही स्टेटमेंट में नॉट मिल गया तो फिर हमें सिर्फ शैल को ही बाहर निकालना पड़ेगा। और यही कह रहा है कि if the subject of the statement is a personal pronoun repeat it after in the verb, जो वर्ब आया वो रिपीट होगा क्वेश्चन टैग में, इन द टैग। तो सेम है, हम शैल को बाहर निकाल देंगे और शैल के साथ इंक्लूड नॉट नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी है स्टेटमेंट में, हमारा आई का आई हो जाएगा और ये शैल आई हो जाएगा। बट अगर ये नॉट नहीं रहता, सपोज that not नहीं रहता, I shall go to Patna होता, तो ये शैल बाहर निकलता, बट इस स्टेटमेंट में नॉट को, नॉट के लिए यहाँ पे नॉट लगता और शांट आई होता, जो पहले बताया गया है कि शैल शांट बनता है, बट निगेटिव हो नो प्रॉब्लम, ये होगा। अब आते हैं हम लोग रूल नंबर सिक्स, और ये क्वेश्चन टेक्स्ट चैप्टर के रिगार्डिंग लास्ट रूल होगा। ये है if the subject of the statement is not a personal pronoun use an appropriate matching personal pronoun in the question text. यानी कि अब कोई स्टेटमेंट लेते हैं और किसी स्टेटमेंट में जो पर्सनल प्रोनाउन आया हुआ हो और उसमें वर्ब नहीं हो या पर्सनल प्रोनाउन वहाँ पे क्लियरेंस नहीं हो उसका, तो उसमें भी रिपीट होता है। जब क्वेश्चन टेक्स्ट बनाते हैं तो कई बार क्या होता है कि स्टेटमेंट में जो सब्जेक्ट आया रहता है उसमें, अ, पता नहीं चल पाता है। सपोज that जैसे मैं कह रहा हूँ कि डॉक्टर, तो डॉक्टर लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, इंजीनियर लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, किसी रूम का, किसी कंपनी का जो ऑनर होता है, मालिक होता है, वो भी लड़का लड़की हो सकता है। तो इसके लिए हमें, अ, दो कंडीशंस अप्लाई नहीं करने होते हैं, even what you like he और सी में से चूज करना होता है, बट जो रिपीटेड होगा वही होगा। जैसे एग्जाम्पल, ये हमारा एग्जाम्पल रहेगा, इसमें एग्जाम्पल यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, The mill owner was corrupt. मैंने लिखा the mill owner was corrupt, जो मिल का जो मालिक था वो भ्रष्ट था। तो ये जो the mill, the mill owner आ रहा है, यहाँ पे इंडिकेट, इंडिकेट नहीं हो पा रहा है कि जो, जो मिल ऑनर था वो क्या था, मतलब किसी, अ, कोई बॉय था, कोई गर्ल थी या फिर क्या है, यहाँ पे कुछ इंडिकेशन नहीं है। तो हम ये कहेंगे कि हमारा जो वर्ब मिल रहा है उस वर्ब को तो हमें बाहर करना ही है। अच्छा, वर्ब को जैसे बाहर करेंगे तो वर्ब के साथ देखेंगे कि जो हमारा sentence और स्टेटमेंट है उसमें नॉट है कि नहीं। अगर वो नेगेटिव फॉर्म में नहीं है तो नेगेटिव ऐड करेंगे वर्ब के साथ, और अगर नेगेटिव फॉर्म में है तो हमारा सिर्फ वर्ब बाहर निकलेगा। और ये है कि the mill owner was corrupt, mill का मालिक जो था वो करप्ट था, तो उसके लिए हम वाज को बाहर निकालेंगे और वाज जैसे हमारा बाहर निकलेगा, ये स्टेटमेंट में, ये sentence में नॉट नहीं आया है तो इसी वाज के साथ हमारा नॉट हो जाएगा और इसको शॉर्ट फॉर्म में वाजंट पढ़ेंगे। और जो द मिल ऑनर है, यहाँ पे कंफ्यूजन वाली स्थिति है, तो द मिल ऑनर में whatever you can say that, अगर ही चाहते हैं आप अपने माइंड में थिंक कीजिए पर्सनल प्रोनाउन को कि जो मिल का ऑनर है वो एक लड़का है, वो एक पुरुष है, तो हम ही से बनाएंगे। अदरवाइज आपके माइंड में अगर ये चल रहा है कि वो लड़की भी हो सकती है, तो यहाँ स्लैश देके और सी भी लिखेंगे और क्वेश्चन मार्क के साथ खत्म करेंगे। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा ऑप्शन आता है, तो अगर, अ, जैसे हम माइंड में ही लेके चल रहे हैं तो ही लिख तो देते हैं, बट वो आपके माइंड के अकॉर्डिंग सही नहीं होता है। बट हमें जब भी पर्सनल प्रोनाउन मिसलेनियस मिलता है जहाँ पे दोनों हो सकते हैं, बॉयज और गर्ल, वहाँ पे हमें इस तरह के ऑप्शन के साथ जाना होता है जहाँ पे दोनों इंडिकेशन हो। तो फिलहाल question टैग्स के वीडियो के रिगार्डिंग इतना ही, और मैं समझता हूँ कि रूल नंबर 1 से लेकर 6 तक काफ़ी शानदार रहा। 1 से 6 तक के रूल्स को डीप पढ़ेंगे, डिफिनेशन को पहले पढ़ना है, जितने भी डिफिनेशन लिखे हैं रूल नंबर में, डिफिनेशन पढ़ने से बहुत बेहतर हो जाएगा एग्जाम्पल सेटअप करना। डिफिनेशन पढ़े, एग्जाम्पल को सेटअप करें, खुद से वर्कआउट करें और इसके जैसे और सारे एग्जाम्पल बनाने की कोशिश करें। और question टैग्स से जुड़े कोई भी डाउट हो तो उसको कमेंट बॉक्स में डालें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching this video.